दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो तो इसका मतलब है कि आप म्यूचुअल फंड में SIP कर रहे हो और आप म्यूचुअल फंड की पावर को समझते हो। तो दोस्तों, आज की हमारी जो वीडियो है उसमें हम आपको बताएंगे कि अगर आप लॉन्ग टाइम के लिए SIP ले रहे हो, म्यूचुअल फंड या इंडेक्स फंड में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, तो ऐसी कौन सी गलतियां हैं जो आपको बिल्कुल भी नहीं करनी। अगर वो गलतियों को आप करते हो तो आपके अमाउंट को आप इंक्रीज करने की बजाय डिक्रीज कर सकते हो। ठीक है, तो दोस्तों हमारी वीडियो को शुरू करने से पहले मैं हूं विकास और स्वागत करता हूं आपका Grow Business Finance Hub में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो को। तो दोस्तों मैं आपको टोटल फाइव पॉइंट बताऊंगा। इन फाइव पॉइंट में मैं आपको क्लियर कर दूंगा कि दोस्तों ऐसी कौन-कौन सी गलतियां हैं वो आपको बिल्कुल भी नहीं करनी। अगर वो गलती आप करते हो तो दोस्तों आप आपके अमाउंट को इंक्रीज करने के बदले डिक्रीज कर सकते हो। पहली जो आपकी गलती आती है, सबसे पहली हमारी जो गलती आती है दोस्तों, पहली गलती यह है दोस्तों, जब भी आप इंडेक्स फंड या म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करते हो दोस्तों, आप क्या करते हो, शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हो। तो दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहला आपका जो भी इन्वेस्टमेंट है दोस्तों वो लॉन्ग टाइम के लिए आपको करना है। ठीक है, मिनिमम दोस्तों सात साल से लेके सात साल से लेके दोस्तों तीस साल तक, ये तो मान के चलिए इतना तो आपको इन्वेस्ट करना है, क्योंकि दोस्तों म्यूचुअल फंड और इंडेक्स फंड इसमें आपको जो इंटरेस्ट मिलता है दोस्तों वो कंपाउंड इंटरेस्ट मिलता है। ठीक है, एंड दोस्तों जब आप लॉन्ग टाइम के लिए इन्वेस्टमेंट करोगे तभी दोस्तों आपको जो हमारा कंपाउंड इंटरेस्ट है इसका फ़ायदा उठा सकते हो, क्योंकि दोस्तों शॉर्ट टाइम के लिए दोस्तों हमारा जो कंपाउंड इंटरेस्ट है उससे आपको बिल्कुल भी प्रॉफिट नहीं मिलेगा। तो दोस्तों जैसे जैसे लॉन्ग टाइम के लिए आपका जैसे जैसे दोस्तों आपकी SIP बढ़ती जाएगी लॉन्ग टाइम के लिए दोस्तों, वैसी वैसी आपका अमाउंट भी काफ़ी बढ़ता जाएगा। इसलिए दोस्तों कंपाउंड इंटरेस्ट का अगर आपको फ़ायदा उठाना है तो दोस्तों आपकी जो SIP है दोस्तों आपको लॉन्ग टाइम के लिए चलाने पड़ेगी। ठीक है, सेकंड चीज़ दोस्तों, हमारी जो SIP है वो कभी भी दोस्तों आपको स्किप नहीं करनी है। दोस्तों स्किप का मतलब ये नहीं है कि आप जैसे नेक्स्ट मंथ की आप इंस्टॉलमेंट स्किप कर दो, इसका मतलब ये नहीं है। इसका मतलब ये है कि आप मार्केट देख रहे हो, आप लोज क्या हो, जो हमारा जो पोर्टफोलियो उसको आप चेक करते हो, उसमें आप देखते हो कि हमारा जो फंड है वो नेगेटिव में जा रहा है। ठीक है, एक्चुअल में क्या होता है दोस्तों, सपोज कर लीजिए आज आपने आज आपने एक शेयर परचेज करे, ठीक है, एक शेयर परचेज करे, उसमें क्या करा दोस्तों, आपने एक शेयर परचेज करने के बाद आप उसमें साल भर तक, एक साल तक आप कंटिन्यू उसको देख रहे हो, वो डाउन जा रहा है। ठीक है, अब आपके माइंड में क्या आया, यार इसमें कोई प्रॉफिट तो हो ही नहीं रहा है, ये अपना लॉस ही लॉस हो रहा है। ठीक है, इसलिए आप क्या करते हो, स्किप कर देते हो, SIP को रोक देते हो। ठीक है, तो ये आपकी सबसे बड़ी गलती है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बता दूं दोस्तों, आपकी जो SIP है दोस्तों, जब आप SIP लेते हो उस जब से लेके कम से कम वन ईयर तक, वन ईयर तक दोस्तों आपकी SIP है वो डाउन जाएगी ही जाएगी। ठीक है, SIP की अगर आपको ग्रोथ देखनी है तो दोस्तों कम से कम चार साल बाद आप देखिए, चार साल बाद दोस्तों आपका जो रिटर्न है, जितना भी आपने इन्वेस्ट कर रखा है उससे डबल आपका रिटर्न हो जाएगा। ठीक है, इसलिए दोस्तों स्किप आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। तीसरे नंबर पर दोस्तों जो हमारा पॉइंट आता है, तीसरे नंबर पर दोस्तों हमारा जो ये पॉइंट है कि दोस्तों जब भी आप इन्वेस्ट करो, ठीक है, उसको करो कि डिवाइड कर दो। ठीक है, डिवाइड कर दो। कैसे डिवाइड कर दो, अब डिवाइड कैसे करना है दोस्तों? डिवाइड ऐसे करना है, आप सपोज कर लीजिए आप एक हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, एक हज़ार रुपये आप इन्वेस्ट कर रहे हो। अब एक हज़ार में क्या करो दोस्तों, आप कुछ पैसा तो लगाओ स्मॉल कैप में, स्मॉल कैप में कुछ लगाओ मिड कैप में और कुछ लगाओ आप लार्ज कैप में, ठीक है, कुछ लगा लो फ्लेक्सी कैप में, ठीक है। तो दोस्तों ऐसे करके आपका जितना भी अमाउंट है आप वो टुकड़ों में टुकड़ों में चार पांच पार्ट में बांट लो। स्मॉल कैप में लगाओ, मिड कैप में लगाओ, लार्ज कैप में लगाओ, फ्लेक्सी कैप में लगाओ। इससे एक्चुअल में क्या होगा दोस्तों, अगर सपोज कर लीजिए कि स्मॉल कैप है, स्मॉल कैप कैप में दोस्तों एक्चुअल में क्या होता है, रिस्क ज़्यादा होता है, ठीक है। इन केस अगर आपका रिटर्न कम आया, ठीक है, या फंड नेगेटिव चले गया, तो दोस्तों जो लार्ज कैप है, ठीक है, वो आपको बराबरी कर देगा, उसमें आपको रिटर्न अच्छा मिल जाएगा। या लार्ज कैप लार्ज कैप आपका नीचे आया तो मिड कैप आपको थोड़ी हेल्प कर देगा। इसलिए दोस्तों आपका जो भी आप इन्वेस्ट करो उसको उसके टुकड़े कर लो और जितने भी हमारे mid cap, small cap, large cap, flexi cap है, इसमें डिवाइड करके आप आसानी से इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों मैंने आपको ये बता दिए तीन पॉइंट, ठीक है। तो चलते हैं दोस्तों हमारे चौथे पॉइंट की तरफ। तो दोस्तों हमारा जो चौथा पॉइंट है, हमारा चौथा पॉइंट ये कहता है दोस्तों, SIP को दोस्तों हर साल आपको 10% से SIP को दोस्तों हमेशा आपको 10% से इंक्रीज करना है, हर साल आपको 10% से इंक्रीज करना है।
तो दोस्तों
सपोज कर लीजिए आज आपने सौ रुपये की SIP कराई, ठीक है, उसको दोस्तों चलने दीजिए चलने दीजिए, लेकिन दोस्तों जैसे ही आपका साल भर कंप्लीट हो जाए इसमें टेन परसेंट इसको इंक्रीज कर दिए, कितना कर दीजिए इसकी जगह आप एक सौ दस रुपये, ठीक है। फिर एक साल हो जाए 110 में 10% और ऐड कर दीजिए। तो ऐसे करके दोस्तों अगर आप करोगे तो दोस्तों आप ये देखोगे अगर आपने 20 साल के लिए इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो 20 साल बाद की दोस्तों जो महंगाई है, ठीक है, आप महंगाई को बीट कर जाओगे, इतना आपका इन्वेस्टमेंट हो जाएगा, ठीक है। एंड पांचवा पॉइंट दोस्तों ये है कि दोस्तों जब भी आपको इन्वेस्टमेंट करना है वो किस टाइम करना है, जब भी मार्केट डाउन हो, क्योंकि दोस्तों जब भी मार्केट डाउन होएगा उस टाइम अगर आप मार्केट में एंट्री लोगे तो दोस्तों जो आपको अधिक से अधिक शेयर आपको मिल सकेंगे, अधिक से अधिक शेयर आपको अलॉट होंगे, ठीक है। सपोज कर लीजिए आज आज मार्केट बढ़ा है, आज मार्केट अप में गया है और उसी टाइम आपने कोई शेयर परचेज कर लिए, तो दोस्तों क्या होगा, अगर आपने सौ रुपये के शेयर तो परचेज कर ली लेकिन उसकी वैल्यू आपको कम मिलेगी, ठीक है, उसके यूनिट आपको कम अलॉट होंगे, ठीक है। आज सपोज कर लीजिए मार्केट डाउन गया और उसी टाइम आपने मार्केट में एंट्री कर ली, ठीक है, और उसी टाइम आपने सौ रुपये इन्वेस्ट कर दिए, तो क्या होगा दोस्तों आपको अधिक से अधिक यूनिट उसमें आपको मिलेंगे, अधिक से अधिक यूनिट आपको अलॉट होंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये पांच पॉइंट है टोटल, ठीक है। इन पांच पॉइंटों को अगर आप ध्यान रखते हुए इन्वेस्टमेंट करते हो तो दोस्तों बिल्कुल भी आपको दिक्कत नहीं आएगी। आपका जो रिटर्न है दोस्तों, अगर आपको पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिलता है तो पंद्रह से अट्ठारह परसेंट का रिटर्न पर आप आसानी से आ जाओगे, ठीक है। अगर पंद्रह परसेंट का आपको रिटर्न अभी मिल रहा है तो दोस्तों अगर आप ये पांचों पॉइंट को ध्यान रखते हो तो आपको पंद्रह से अट्ठारह परसेंट का रिटर्न में आने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए दोस्तों जय श्री राम, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में।